देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है, ये कह रहे हैं तुम्हारे पास यहाँ पर ये दो राइट एंगल ट्रायंगल हैं, एक ABC और एक ADC, दोनों यहाँ पे 90 डिग्री बन रहा है, ठीक है। ये कॉमन hypotenuse है AC, ठीक है, ये कॉमन hypotenuse हो गई। अब ये कह रहे हैं तुम्हें प्रूफ करना है दैट CAD, ये वाला जो एंगल है बच्चों वो एंगल CBD के बराबर है। इसको तो मैं ज्वाइन करती हूँ, ठीक है, इस एंगल को दोनों को तुम्हें प्रूफ करना है कि ये दोनों एंगल तुम्हारे सेम है, इक्वल है, ठीक। तो उसके लिए बच्चों हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ कर लिया, ठीक है, जिसमें जो ये hypotenuse है वो क्या है, वही डायामीटर है, क्लियर है। तो वो देखो कि वो क्यों करा है, उससे क्या मिलेगा हमें। तो देखो बच्चों यहाँ पर हमको क्या प्रूफ करना है, वी हैव टू प्रूफ। अब समझ में आ गया ना कि क्या प्रूफ करना है, कौन सा एंगल हो रहा है, ठीक है। To prove that angle CAD is equal to angle CBD, ये आपको प्रूफ करना है, क्लियर है। तो मैं इसको थोड़ा ज्वाइन भी कर लेती हूँ, क्लियर है। तो मैं ये वाला एंगल प्रूफ करना है और ये वाला एंगल, ठीक है, इसको यहाँ से हटा दो ताकि कंफ्यूजन सा हो रहा है, ठीक है, क्लियर है। तो देखो बच्चों, हमने सबसे पहले हमने देखा कि बिकॉज एंगल CA, कौन सा एंगल है, राइट uh, एंगल कौन सा है, ABC। अच्छा देखो, angle ABC and angle ADC दोनों क्या है बच्चों, ये राइट एंगल 90 डिग्रीज बता रहा है, ये तुम्हारे पास गिवन है, ठीक है। तो हमें पता है एंगल्स इन सेमी सर्कल क्या होते हैं, 90 डिग्री होते हैं, ठीक है। तो AC यहाँ पर क्या है, AC is hypotenuse, ठीक है। अब हमने क्या करा है, एक सर्कल ड्रॉ करा है जो B और D को टच कर रहा है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं that a circle is drawn, ये तुम अपना कंस्ट्रक्शन भी मान सकते हो, है ना, दिस इज योर कंस्ट्रक्शन, ठीक है। Construction AC is drawn by taking AC as diameter, ठीक है, and passing through B and D, through B and D, ठीक है, क्लियर। मैंने एक सर्कल ड्रॉ कर दिया जो बी और डी से पास हो रहा है, ठीक। अब ये देखो बच्चों, अगर मैं सी डी को कॉर्ड मानती हूँ, ठीक है, इधर की तरफ से देखो सी डी तुम्हारी कॉर्ड है, तो यहाँ पे दो एंगल्स कौन से बन रहे हैं बच्चों, यहाँ पर सी डी जो एंगल बना रहा है एक CAD बना रहा है, एंगल CAD, और दूसरा एंगल कौन सा बन रहा है, CBD, ठीक है। तो ये दोनों एंगल सेम होंगे क्योंकि एक ही कॉर्ड पे लाई कर रहे हैं, ठीक। तो इसका रीजन क्या लिखोगे, angles in the same segment are equal, है ना।
ठीक, क्लियर? तो ये इजी था, है ना? ऐसे देखोगे तो बड़ा मुश्किल लग रहा है, लेकिन कितने आसानी से हमने क्या करा कि हमने अब इस एक सर्कल ड्रॉ कर लिया, ठीक। और यहाँ से देखो सी और डी कॉर्ड है, तो इसी सेगमेंट में दोनों एंगल्स लाई करते हैं। क्लियर है? अब आ जाओ तुम इसके क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे।